बच्चों को भरती कराय गया था जिनमेंसे 19 की मौत की खबर आ रही है वही बाकि जो बच्चे बच्चे हुए हैं उनको तेज बुखार बताया जा रहा है वही मुजपरपुर और आसपास के इलाकों में के ये बच्चे हैं जिनको यहां भरती कराया गया है तस्वीरे हम जा रहा है कि उन्नीस बच्चों की मौत हुगई है और बिमारी इस्तिति के अगर बात करें तो SKA MCH में कैसे इस्तिति है या फिर पूरे जिल्हAy के इस्तिति की बात करें तो फिल्हाल बच्चों के इस्तिती कैसी है अभी आदि के तारीक में इसके मटियत में चोवीस बत्टे बद्टी रखें जो बीमारी सब्सक्राइब उनकी भर्ती है जिसमें दो प्रीटिक अभी तक महत है और कुल मिलाकर कै कि कर्षम कर्षम कर्षा थे बत्टे अगर बताय जाए तो कि इस बताय जाए और डॉक्टर इसके आगे क्या उपाय करें तो कि यह प्रकेश्ट प्रकेश्टिक आपना है तो बच्चे पर जो भी पैरेंट्स है वह ध्यान नहीं देते हैं जिसे पानी की कमी हो समय पर खाना नहीं मिलना यह खासकर इस बीमारी का मुझ जर है जिसकारन पर इतनी बड़ी स बड़ा के तरह से विवस्थाएं की गई है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं की गई है जितना जिले में चाहिए साथ जिस हिसाफ से परकौप है वो चल रहा है जिसकारन से काफी मतकत करनी पर रही है और जो पैरेंट्स है वो समय नुसार जो है बीमारी होने के बाद कवास्त्रीभाग का वहां पहुंचा है क्योंकि उन्नीश बच्चों की मौत या फिर जिस तरीके से बच्चों की मौत है और गाया थायर 政治 की जब दार कि एक ही फो ल ende कि अब तक जो है इस केस से बावन मरीज जो है बावन बच्चे जो है वाइसके में एडमिट हुए है और सब्सक्राइब की मौत इस बिमारी से हो यह जो अधिकारी काकरा है उसका मतार बचाए गया है लेकिन अपी जो है जो बच्चे भरती है उनमें 13 की हालत वो गंभीर बत सब्सक्राइब करें लेकिन जो जिस हिसाब से बच्चे में जो व्यवस्था होनी चाहिए बच्चों को देख रहें के लिए वह फिलाल व्यवस्था है अगर हम कहें तो जल्दी वाजी होगा जो कि मुझपक दिले में माच तरह दो अस्पटाल है जहां इसारे की इलाज चल रहा है एक निजी अस्पटाल है वहां पे चल रहा है और दोसरा जो एसकेम क्येस है मेडिकल कॉलेज मुझपकार का पूरे उससर ब्य धन्यवाद ते ये थे हमारे सहयोगी मनोज जो अधिक चानकारी दे रहे थे तो आपको बता दे कि आधिकारिक आंकडा 17 बच्चों का बताया जा रहा है जिनकी मौत हो गई है वहीं बताया ये जा रहा है कि 4-5 बच्चे जिनके इस्तिती काफी गंफिर है उनके लिए डॉक् थाम लगाना मुश्किल नजर आ रहा है कठिनाईया बहुत जादा है क्योंकि काफी संख्या में एसके में बच्चे भरती हो रहे हैं 54 का आकडा बताया जा रहा है कि 52 से 54 बच्चे अब तक एड्मिट हो चुके हैं जिनमें 17 की मृत्यों की पुष्टी हुई है वहीं 4-5 ब बखार कहले वह एक तरीके से काफी उस बिमारी का कहर उन लोगों पर है तो उन लोगों को बचाना थोड़ा सा मुश्किल जरूर नजर आ रहा है हाला कि अभी तक किसी भी कोई नास्वास्त का मंत्री कहले या फिर स्वास्त भाग का कोई बड़ा धिकारी कहले वह अभी त इस बिमारी को लेकर इराज चल रहा है सबसे जादा अगर जो बिमार बच्चे पहुंच रहा है और फिलहाल वहां के स्थिती और वहां के स्थिती को समाल पाना डॉक्टर के लिए मुश्किल साबित हो रहा है क्योंकि वहां पर इतने बेट की सुबिधा या फिर उस तरीक हो चाहोगा इस वज़े से सुबिधाओं को लेकर काफी वहां पर जद्दो जहट चल रही है हलाकि बताइए भी जा रहा है कि हो सकता है कि मंत्रे भी उसका निरक्षड करे जाएं वहां पर देखे क्योंकि बड़ी संख्या में बच्चों की मृत्व हो रही है और इसको ले और आई आपको सुनाते हैं कि SKMCH में एक इस तरीका से डॉक्टर क्या क्या कुछ क्या रहा है जरा आप भी सुन लिजे तो डॉक्टर सी ये कह रहा है कि जो बच्चे यहां पर आ रहा है उनमें एक तरीके से जब पूछा जा रहा है कि क्या कुछ किस तरीके से हुआ तो मरीज के जो परीजन है जो बच्चों के परीजन है वो ये कह रहा है कि धूप में खेल रहा था बच्चा अचानक से इस तरीके से हो गया और उसको भरती कराया जा रहा है लेकिन जो अधिक बच्चे जो आ रहा है जिनके संख्या अधिक बताई जा रही है वह इस के MCH में आधिकारिक आंकडा अमने आपको बताया कि 54 बच्चे विमार बताया रहा है जोनमेसे 17 की पुष्टी हो चुकी है कि व्रत्ति हो गई है हला कि 4-5 बच्चे ऐसे स्थिति में है जिनको बचा पाना डॉक्टर ये कह रहे हैं कि मुश्किल है और इस स्थिति में आभी काफी जो और भी बच्चे हैं उनके भी स्थिति गंफिर बने हुई है हलाकि उनका इलाज चल रहा है और डॉक्टर तौम लगे हुए है लेकिन सुविधाओं की थोड़ी आइसके MCH पहुँचे और उन्होंने वहां का नेडिक्शन किया और तमाम सुविधाओं देने की बात कही है न्यूज वन अलेवन के वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दवाएं